नमस्कार दोस्तों फिर से सवागत है आपका एक नई वीडियो के साथ दोस्तों इस वीडियो में आप देख सकते हैं मेरे हाथ में हैं Samsung J2 Mobile आपके पास Samsung का कोई साभी Mobile है चाए Samsung Core हो चाए Samsung Pro हो कोई साभी फर्फ नहीं पड़ता है आपके पास कोई साभी Mobile हो तो इसमें आपको बताने वाली हूँ कि आप contact को कैसे block कर सकते हैं और block contact को कैसे unblock कर सकते हैं तो चलिए guys वीडियो को start कर लेते हैं तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो चैनल को subscribe कर लीजिए अब आपको क्या गरना है phone पर जाना है और कोई सा भी number एक dial कर लेंगे आप या फिर अपने contacts में से भी ले सकते हैं तो यहां से मैंने कोई भी number ऐसे उठा लिया और इसकी बाद इस पर click करूँगी और more पर click करूँगी यहां से block number पर मैं click कर दूँगी और okay कर दूँगी और इसकी बाद मैं back कर दूँगी और contact number को block करने के लिए आपको क्या करना है more पर चले जाना है और setting पर चले जाएंगे और इसकी बाद यहां पर आपको call blocking का option देखने को मिलता है आपको इस पर click कर देना है और यहां पर आपको block list देखने को मिल जाएगा आप इस पर click करेंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं कि आपको यहां पर number add करने का option दिखने को मिल जाता है तो यहां से मैंने phone number मानली जिए add कर दिया इसके बाद मैं plus पर click करूँगी तो यहां पर यह add होते जाएंगे यहां पर click करूँगी, plus पर add करूँगी तो यह add होते जाएंगे और इसके बाद अगर call locks में से आपको edit करना है तो locks पर चले जाएंगे तो recent में जो आपका number है वो आ जाएगा और इसके बाद मैं इसको back कर देती हूँ और locks पे चले जाएंगे और मेरे को ये वाला number add करना है तो मैं इस पे click करूँगी तो ये number यहाँ आ गया है तो plus पे कर दूँगी तो ये number आपका यहाँ पे आ जाएगा और इसके बाद contacts पे चले जाएंगे contacts में से कोई block करना है तो contacts पे चले जाएंगे और इसके बाद इसको click करेंगे और कोई सभी number एक select कर लेंगे just one पे click करेंगे और ये number यहाँ आ गया है तो इस पे plus पे click करेंगे तो ये number आप देख सकते हैं block हो गया है यहां से और इसी तरह से अगर आप इस पे call करते हैं तो block anonymous call आता है यानि कि जिसकी identification नहीं होती है अगर उसका call आता है तो यह automatically block हो जाता है तो यह आप decide कर लेंगे कि उसे block करना है या नहीं करना है और यह कर लीजेगा ज्यादा तर इसमें spam calls आती है और इसके बाद बारी आ जाती है block calls में से हटाने की तो number select कर लेंगे और minus पे click कर लेंगे ऐसे करके तो यह number यहां से हट जाएंगे तो इस step से आप इस पे click करते रहेंगे और यह हटते जाएंगे और आप यहां पे देख सकते हैं यहां पे मैंने सारे contacts को unblock कर दिया है तो इस step से आप अपने numbers को unblock और ब्लॉक कर सकते हैं तो I hope guys यह video आपको ज़रूर पसंद आया होगा अगर वीडियो से related की query है तो नीची comment section में पूछ लीजेगा तो चली मिलते हैं आपको एक next video में तब तक के लिए नमस्कार